नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Special Living Vlogs में। तो दोस्तों आज सुबह सुबह उठ गई हूँ और आप देख सकते हैं मेरा चाय बिल्कुल रेडी है। यानी कि आज का जो सुबह का काम है, मेरे खाना और चाय कंप्लीट हो चुकी है और उसके साथ ही मैंने लंच को भी कंप्लीट कर दिया है और finally यहाँ गैस चूल्हा वगैरह साफ़ कर रही हूँ। ये भी मेरा हो गई है। एक्चुअली आज मैं जल्दी उठ गई थी, जल्दी तो क्या साढ़े तीन बजे उठ गई थी, तो इस वजह से मेरा जो काम है वो सुबह होने से पहले ही हो गई है। आप देख पा रहे होंगे अभी बाबू खड़ा है, लेकिन बाहर के जो मतलब वो है ना, अभी भी अंधेरा ही है, मतलब पूरी तरह से रोशनी नहीं है। तो मेरा क्लीन हो चुका है अच्छी तरह सारा काम इधर, और इधर बच्चों के लिए मैंने खिचड़ी भी बना के तैयार कर दिया है। और यहाँ पे बच्चों ने क्या है, पानी डोल दिया, तो अब सबसे पहले उसे पोंछ लेती हूँ, नहीं तो ये लोग स्लीप हो जाएंगे और ज़्यादा काम फैल जाएगा। तो इधर किचन का जो काम है तो आप कह सकते हैं ऑलमोस्ट मेरा रेडी हो चुके हैं। अब आज थोड़ा सा मतलब ये सोच रही हूँ, बहुत दिन हो गया सर्दी में हम लोग बिस्तर जैसे यहाँ पे शिफ्ट हुए तो बिछा दिए थे, तो उनको धूप में देना भी ज़रूरी हो जाता है। तो सोच रहे हैं आज बिस्तर को धूप में डाल दें। और finally मैंने मतलब धूप निकलने से पहले ही उनको बाहर रखवा दिया है, क्योंकि कुछ गद्दे ऐसे हैं जिनको धूप में मैं नहीं रख सकती, थोड़ा वजन है और वो पहले की बनी हुई है। तो पहले की जो गद्दे होते हैं ना, उनमें रुई डली हुई होती है, इस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा भारी होती है, तो मेरे से वो उठेगा नहीं। तो मैंने सारे गद्दों को छत पे रखवा दिया उसके पापा से कह कर कहकर। तो छत पे तो चार मंजिल ऊपर है, तो वहाँ पे मैं नहीं लेके जा सकती और फिर बच्चे साथ में चलते हैं मेरी, तो गिरने का डर रहता है, इस वजह से फिर उनके पापा से भिजवा दिया। और यहाँ पे मैं थोड़ा डस्टिंग कर रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा धूल मिट्टी जम जाता है। वैसे करते तो अपन रोज़ ही है, लेकिन जैसे अपन बेडशीट को लेके गए ना, वो सॉरी वो गद्दे को लेके गए ना, तो इस वजह से भी इसके ऊपर काफ़ी धूल मिट्टी जमी हुई है। इधर झाड़ रही हूँ और बच्चे ये है कि जा ही नहीं रहे, उनको कितना ही बोलो जैसे कि उनको सुनाई नहीं देता, यही खड़े हैं तो क्या करें, ये तो जाएंगे नहीं। तो ऐसे ही मैं झाड़ रही हूँ। और ये छोटे वाले के शायद आंखों में धूल गए हैं, थोड़ा मसल रहा था। और एक्चुअली आज धूप में सारे गद्दे को देने का ये भी रीज़न था, सर्दी बढ़ गई है और हम जो कंबल निकाले थे वो हल्की है, उससे फ़िलहाल काम नहीं चल पा रहा था। तो इस वजह से मैंने सोचा कि अरे, मतलब गद्दों को भी धूप में डाल दूं, जिससे ये भी सही हो जाएगा, धूप लग जाएगी, इसमें जो बदबू वगैरह जो भी आते हैं कीड़े मकोड़े वो भी मर जाएंगे और इसके साथ ही हमारे कंबल भी निकल जाएंगे। तो finally सुबह से शाम हो गई है और इसके पापा गद्दा मतलब वापस से लेके आ गए हैं। तो आप देख सकते हैं ये कितने बड़े गद्दा है, इस ये तो मतलब मेरे से ऊपर जाएगी नहीं, इसलिए इसके पापा से भिजवाई थी। तो चौथे मंजिल से इसके पापा ही लेके आए हैं। तो मैं ये सोच रही हूँ जब तक वो गद्दे ला रहे हैं तब तक मैं बिछा दूँ, तो दोनों मिलकर करेंगे तो थोड़ा आसान हो जाएगा, क्योंकि ये जो भारी गद्दे वगैरह है इसे निकलना मतलब अकेले की बस की बात नहीं है। और यहाँ पे कुछ सामान था जो मैंने इसमें डाल दिया है।
तो ये रुई के गद्दे की एक प्रॉब्लम ये भी है कि अगर आप इसको उठा के धूप वगैरह में डालेंगे, ये एक बार उठ जाता है ना तो ये थोड़ा सा मतलब गुठली गुठली टाइप का हो जाता है। जैसे अपन कई बार बेसन में घोल बनाते हैं तो गुठली गुठली टाइप का वैसा हो जाता है। तो मुझे नहीं, बहुत ही बुरा लगता है, पर अभी है ना हम लाएँगे नहीं कुछ भी गद्दा वगैरह, क्योंकि थोड़ा ऐसे ही चलने देते हैं, जब पैसा वैसा हो जाएगा तो ले आएँगे। तो मैं ये बिछा रही हूँ, लेकिन ये गुठली की वजह से मुझे बहुत ही बुरा लग रहा है अच्छा नहीं लग रहा है और ये जो गुठली है ना, ये मेरे से बरोबर बिल्कुल ही नहीं हो पाएँगे। तो मैं ये सोच रही हूँ कि क्या करे, समझ ही नहीं आ रही है। तो finally मेरे से वो गद्दा नहीं हो पाया था, मैंने उसके पापा को बुला लिया है। उसके पापा क्या है, वो हाथों से पता नहीं कैसे दबा दबा के मसल मसल के ना उसे बरोबर कर देता है। और ये जो, ये वाला जो गद्दा है ना, ये हर इनके पापा ही बिछाते हैं, क्योंकि इसका गुठली बनने की वजह से ना मैं, मेरे से नहीं हो पाता है। अभी आप देख पा रहे होंगे हाथों से ना कैसे बरोबर कर रहा है। तो इस तरह से चाहे मैं सारे दिन भी करते रहूँ तो मेरे से तो नहीं हो पाता है। और इस वाले गद्दे में उनका हाथ बैठा हुआ है तो जब भी हम बिस्तर वगैरह सुखाते हैं या धूप में देखते हैं तो ये वाले गद्दे का काम तो उनके पापा ही करते हैं। और finally उन्होंने उसका कंप्लीट कर दिया तो मैं कह रही हूँ कि मैं दे देती हूँ आपको गद्दा वगैरह, आप इतना ज़्यादा परेशान ना हो और दोनों मिलकर बिछा लेते हैं। तो यहाँ पे दोनों मिलकर बिछा रहे हैं और यहाँ पे बच्चे घूम रहे हैं। नीचे जो गद्दे रखी हुई है ना रूम के अंदर तो बच्चे <laughs> उसमें उछल कूद कर रहे हैं और जैसे उसके पापा के पीछे तो बच्चे कुछ ज़्यादा ही मस्ती करता है, मेरे पास थोड़ा कम ही आना पसंद करते हैं और यहीं पे गद्दे वगैरह रखी हुई है तो वहाँ से ले रहे हैं और दोनों मिलके कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं, देखते कहाँ तक हो पाती है। लेकिन बेड तो जी बिछाना ही है और ये बेड पाँच बाई पाँच का है तो ये पूरी तरह से मतलब गद्दा आता नहीं है तो इस तरह ऐसे टुकड़ों में बिछाना पड़ता है। अभी आपने देखा एक तो गद्दा हमने ऐसे बिछा दिया, दूसरा टुकड़े करके बिछा दिया, तो ऐसे ही करते हैं फ़िलहाल तो। तो जी finally इसके पापा ने मतलब पूरी तरह से कंप्लीट कर ही दिया है ऑलमोस्ट। कितना अच्छा लगता है ना कि अगर आदमी मतलब हस्बैंड अगर थोड़ा सा हेल्प कर दे तो, क्योंकि बच्चे लेकर ना हो ही नहीं पाता है। आप देख सकते हैं बच्चे हमारे साथ ही रहते हैं, कोई भी काम करते हैं तो, और लगातार उनकी मस्ती जो है वो चालू रहती है। और मुझे क्या डस्ट से एलर्जी है, इस वजह से भी जो धूल मिट्टी का काम होता है ना वो उनके पापा से ही मतलब ज़्यादा करवाती हूँ। मैं भी करती हूँ, उनके साथ ही रहती हूँ, करती रहती हूँ, लेकिन फिर भी उनका मतलब ज़्यादा ही हो जाता है क्योंकि वो ड्यूटी भी जाते हैं और मतलब बहुत ही अच्छा लगता है कि हाँ अगर वो हेल्प कर देते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। आप देख सकते हो उसके पापा को भी मतलब डस्ट वगैरह की वजह से थोड़ा नाक में जुकाम सा हो गई है और मेरे तो नाक मसल ही रही हूँ क्योंकि मेरे को बहुत जल्दी डस्ट से एलर्जी है, तो आप समझ सकते हैं कि अगर डस्ट का काम करते हैं तो मेरी इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, सांस तक फूल जाती है।
लेकिन कहते हैं ना करना पड़ेगा, अकेले भी वो कहाँ तक करेंगे, अकेले हाथ तक। आप देख सकते हैं कितने सारे गद्दा बिछा दिए अब तक। और ये बच्चा जो है छोटू हमारा, देख सकते हैं ये गद्दा बिछाने के मतलब बिछाने देने का मूड ही नहीं है। तो ऐसे हरकत करते रहते हैं बच्चे। <laughs> और फिर भी काम करना पड़ता है, फिर भी खुश रहना पड़ता है। क्या करें, ये तो रोज़ का काम बन गया है और लगता है अब इनके पापा भी थक रहे हैं, क्योंकि इनका काम की हरकतें देखकर लग नहीं रहा है अब इनमें थोड़ा बहुत एनर्जी बचे होंगे, लेकिन फिर भी इतना करके दे रहा है, बहुत ही शुक्र है। मुझे लगा नहीं था वो करके देंगे, लेकिन उनको भी पता है कि इनका एलर्जी है, तो इस वजह से कभी मना नहीं करते। और ये जो गद्दा है इसे बाहर रख रहे हैं, इसे मतलब लगाएँगे नहीं बिस्तर में, बाहर इसलिए रख रहे हैं कई बार नीचे सोने का या फिर मतलब कोई भी आ जाता है या फिर बच्चे खेलते हैं, जैसे अब सर्दी का मौसम आ गई है तो इस वजह से उसे बाहर ही रखवा दिया है। और जैसा कि मैंने आपको बताया धूप में सुबह हमने डाला था गद्दों को और इस टाइम शाम ढल चुकी है। और हमारा छोटू महाराज है बिना पैंट पहने डायपर में ही मतलब फुदक रहा है और उसे उबासी आ रही है, तो इसका मतलब उसे नींद भी आ रही है। <laughs> और इसके पापा उसे पैंट पहना दिया है, आधा ही पहना है वो, मैं पूरा मतलब ऊँचा करके मैं ही पहना हूँ क्योंकि वो बहुत ज़्यादा उछल कूद कर रहा था, तो पापा से नहीं संभालते कई बार बच्चे, तो पैंट पहना दिया लेकिन वो वापस से बिस्तर में ही खेल रहा है। तो चलो जी आप लोग खेलते रहो और हम लोग अपना काम करते रहे, क्या करें अब तो ये रोज़ का काम हो गई है। कई बार हँसी आती है, कई बार अच्छा लगता है, लेकिन कई बार जब मैं अकेली रहती हूँ ना, इसके पापा नहीं होता है, तब रोना आता है कि हे भगवान क्या करें। लेकिन क्या करें, आप देखिए छोटा महाराज भी हमारा थोड़ा हेल्प ही कर रहा है। <laughs> गद्दा का एक कोना वो भी दबा दिया है और बाकी दबाने की कोशिश कर रहा है। और finally इसके पापा इसको ऊपर चढ़ा दिया कि चलो तुम लोग ऊपर सो, करना ही है मस्ती तो करते रहो, हमें तो बिछाना है कैसे बिछा लेंगे, लेकिन आप लोग परेशान मत हो। तो जी बिस्तर तो बिछ गई है, तो मैंने कहा कि बेडशीट वगैरह मैं ही बिछा देती हूँ। और उसके पापा वहाँ पे कोने में है ना, बहुत ज़्यादा मतलब धूल मिट्टी हो जाती है ना, तो उसके पापा कोने से झाड़ू निकल रहे हैं। और आप अभी देख पा रहे होंगे कोने में एक कारपेट रखी हुई है। मैंने उनको कहा कई बार को उसे फेंक दो, वो फेंकना नहीं चाहते, वो पहले बिछाते थे, लेकिन अब क्या उसमें इतना ज़्यादा धूल मिट्टी भर गई है ना, मैं उसमें दो बार उसे धो लिया और जब मैं ऊपर मकान में रहती थी तो उसे छत पे डाल दिया दो तीन बार धो के, लेकिन वो फिर भी साफ नहीं हुआ। और उसमें से है ना थोड़ा जैसे कुत्ते के बाल वगैरह झड़ते हैं ना, कई एक मौसम आता है तो ऐसा मतलब झड़ने लगा है, तो इतना गंदा लगता है ना। मैं कई बार बोला है उसे फेंक दो तो वो फेंकते नहीं है, बिल्कुल ही नहीं सुनता है। तो वह रखी हुई है, तो मैं सोच रही हूँ आज के finally उनके फेंकवा ही दूंगी उनसे कह कर। तो देखते हैं क्या करें। आप देखिए हमारा छोटा भी कितना हेल्प कर रहा है बेडशीट खींच खींच के। वो हेल्प नहीं कर रहा है, बिगड़ रहा है। जैसे मैं सेट कर रही हूँ तो वो उधर से खींच रहा है, तो उधर बिगड़ रहा है।
तो जी यहाँ पे ये वाली बेडशीट मैंने बिछा दिया है, अब दूसरे वाले बेडशीट वो ही बिछा देती हूँ। यहाँ पे बार बार बच्चे परेशान कर रहा है तो मैं सोच रही हूँ क्यों ना सोनू का थोड़ा सा हेल्प ले लूँ, ताकि वो उसका भी बदमाशी बंद हो जाए करना और थोड़ा मेरे काम में हेल्प हो जाए। आप देख सकते हैं यहाँ मेरी छींकते छींकते हालत ख़राब हो गई है, क्योंकि जैसे मैंने बताया आपको डस्ट की एलर्जी है तो इतने देर से मैं ये गद्दे वगैरह में धूल मिट्टी तो होती है तो इनको करने की वजह से बार बार मुझे छींकें आए जा रही है। तो मैंने finally सोनू को लगा लिया है काम पर तो वो कर भी रहा है, हेल्प तो कर ही देता है, वो मेरा बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। खास करके तब कराती हूँ मैं उससे जब वो बहुत ज़्यादा मस्ती करता है ना, बात बिल्कुल ही नहीं मानता, तो मारने से अच्छा चिल्लाने से अच्छा है ना उन्हें काम पे लगा दो, तो वो छोटे हैं चुपचाप करते रहते हैं, मना नहीं करते। लेकिन बस इतने में वो थक गया और बैठ गया, बोल रहा है और नहीं होगा मेरे से, उसे भी छींक आ रही है, उसे भी डस्ट से एलर्जी है। तो finally इतने में बहुत थक गए हैं। अब आ गया छोटा महाराज, वो भी बोल रहा है मैं भी हेल्प करूँ, करो। सोनू को भी मतलब छींक आने लगी है, तो मैंने उसे मना कर दिया तो कि मैं बिछा लूँगी, आप रहने दो। तो जी ये बेडशीट भी मैंने बिछा दी है, लेकिन इसके पापा एक बार आए फिर से पूछ रहे हैं कि मैं मतलब बिछा देता हूँ, तुम रहने दो। तो मैंने बोला कि नहीं आप रहने दीजिए, वैसे भी बहुत हेल्प कर दिया और थक गए होंगे, मैं बिछा देती हूँ, आप जाइए यहाँ से। तो फिर वो चले गए और मैं ही कर लेती हूँ पूरा। तो दोस्तों finally मेरे जो बिस्तर का काम है वो कंप्लीट हो गई है। तो चलिए एक बार फिर से चलते हैं रसोई में, शाम के खाने की तैयारी कर लेते हैं।
तो चलिए सबसे पहले चढ़ा देती हूँ दूध, ताकि बच्चों के लिए रात का जो छोटा वाला लड़का है वो रात को एक टाइम दूध लेता है, तो सबसे पहले दूध की गर्म करना ज़रूरी है।
तो दोस्तों यहाँ पे मैं फ्रिज को मतलब खोल के और भिंडी को रख रही हूँ, आधी भिंडी मैंने निकाल लिया सब्जी बनाने करने के लिए। तो दोस्तों आज की वीडियो को यही एंड करती हूँ, मिलती हूँ फिर किसी नए वीडियो के साथ में।